बीना इंस्टरक्शन्स के हमारा कम्प्यूटर जो है वो वो वक नहीं करेगा वो एक क्या है एक सिंपल मस्षीन है तो या इंस्टरक्शन दिये जाते हैं कम्प्यूटर को वो दिये जाते हैं ऑप्रेटिंग सिस्टम के दूँव यह perform करता है सभी main task को जैसे कि यह provide करता है यूजर को एक medium जिससे कि वो interact कर सकता है कम्प्यूटर के साथ और यह connect करता है devices को जैसे की example में आप ले लिए प्रिंटर some of the operating system as follows जैसे की हो गया Microsoft Windows, Mac operating system and Linux based operating system जैसे की Ubuntu, Unix like operating system जैसे की Android and iOS and Unix based operating system जैसे की Solaris हमारी जो smartphone होते हैं जिसकों की हम लोग Android mobile कहते हैं पियों जैंड्रोइड नहीं की Android कहा यह operating system है तो यह Android क्या करता है Android हमें एक medium प्रवाइड करता है जिसके त्रूँ हम क्या करते हैं इंट्राइंग कर सकते हैं अपने mobile से कोई भी instruction दे सकते हैं काल कर सकते हैं किसी भी आपको यूज कर सकते हैं तो यह सब किसके थूर हो रहा है यह सब operating systems के थूर होता है और जो iPhones होते हैं उसमें हम कौन सो operating system use करते हैं ius operating system use करते हैं और जो हमारा most popular operating system है जो कि available है desktop और tablets के लिए वो हैं हमारा Microsoft Windows जो कि developed किया गया था और release किया गया था किसके तुरू Microsoft के तुरू बहुत सारे popular version है Microsoft Windows के जैसे की Windows XP, Windows 7 and Windows 10 whereas Windows 10 is latest version इस टॉपिक इस पीसी आइकन इस पीसी आइकन निक्या है किया है रिप्लेस किया है माई कम्प्यूटर को जो कि अबारे Windows 8 में होता था ये contain करता है सभी drives और folders को इस पीसी आइकन को हम उपन कर सकते हैं डबल क्लिकिंग से इस पीसी Windows को डिवाइड किया गया है टू सेक्शन में में विंडोज एंड लेफ सेक्शन इसमें क्या होता है बैकवर्ड और फॉर्वर्ड बटन्स होते हैं जहां पे search this PC लिखा है यह क्या होता है हमारा search box होता है यह allow करता है हमें quickly search करने के लिए किसी भी file और folder को उसका name टाइप करके हम उससे क्या कर सकते हैं search कर सकते हैं search box से this PC डिस्प्ले करता है left section में other tools जैसे की quick access, onedrive and network along with other tools quick access toolbars quick access toolbars क्या होते हैं जैसे कोई भी files और folders हमने recently visited की हुई है तो यह सारे क्या होते हैं यह displayed होते हैं मारे quick access toolbar में quick access toolbars के through हम access कर सकते हैं कै सारी चीज को easily जैसे quick access toolbars के तुर user क्या कर सकते है access कर सकते है system properties को properties के तुर और allow कर सकता है users को create करने के लिए new folder वाया new folder और हम customize कर सकते है quick access toolbar की क्लिक करके customize quick access toolbar के तुर Quick Access Toolbox allow करता है add करने के लिए tools को और इस PC में हमारे कुछ icons होते हैं जैसे कि restore करने के लिए minimize करने के लिए और close करने के लिए That's all, rest chapter we will discuss in our next video Thank you class